आमिर खान की बेटी जल्द ही अब दुलहन बनने वाली है बता दे कि आमिर खान के घर में जल्द ही शहनाई बजने वाली है आमिर खान की लाडली ईरा खान जल्द शादी के बंधन में बंधने जा रही है कुछी दिनों में ईरा खान अपने मंगेतर नुपर शुकरे के साथ साथ पेरे लेंगी ऐसे में जोरो शोरो के साथ शादी की तयारिया भी हो रही है इसके कुछ जल किया एरा ने अपनी सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की जिसमें उन्होंने साडी में तस्वीरे डाली बिंग कलर की कॉटन की साडी में माल थे पर लाल बिंदी और फूल की जूरी पहने बहुत सुन्दर आईरा लग रही थी वहीं दूसरी फोटो में आईरा नुपुर के साथ नजर आ रही थी नुपुर यालो कलर के कुर्टे में दिखाई दे रहे थे ये तस्वीर शादी की कपल की हर्दी की सर्मिनी की है जिसमें ये काफी सुन्दर वो नजर आ रही है बीते दिनों आईरा की ने केवलन सर्मिनी की जिसमें इस्टेग्राम अकाउंट पर तस्वीर शेयर की और खुब चटचावे भी पटोरी ये सर्मिनी महराश्टियन शादी के एहम फंक्शन का हिस्सा मानी जाती है बता दे कि आईरा के होने वाले दुल्हा लुपुर एक म करेंगे और उसके बाद देस्टिनेशन वेडिंग के लिए उदय पोर जाएंगे वहीं शादी के बाद आमिर खान मुबई में ग्रैंट वेडिंग रिसेप्शन का यूजन भी करने वाले हैं इस तरीके के खबरे सामने आ रही है लेकिन इसे बीच में जो तस्वीरे देख आ रही है लेकिन नहीं नजर आ रहे तो फिर वो हैं आमिर खान अपनी लाडली बेटी के प्री वेडिंग फंक्शन से दूर है वो दूर दूर तक कहीं भी इस फंक्शन में नजर नहीं आए उन्होंने रीती रिवासों का हिस्सा ना बनना ही सही समझाब इसके पीछे क्या आ कारण है यह तो अब आगे आने वाले वक्त में पता चलेगा लेकिन सूशल मीडिया पर आमिर खान की लगतार ट्रोलिंग के जा रही है तरशल आमिर खान के घर में यह पहली शादी है जहां आयरा खान दुलहन बनने वाली हैं तीन जनवरी को उनकी शादी होंगी ऐसे म कयास लगाए जा रही है कि क्या आमिर खान अपनी बेटी की शादी में मौजूद रहेंगे आपको बता दे हाल में ही खबर सामने आई थी कि आमिर खान मुंबई से चन्नाई शिफ्ट हो रहे हैं क्योंकि उनकी माँ वहाँ पर हैं और साथ ही उनकी माँ बिमार हैं इस वज़ में आखिर सरमनी क्यों रखी गई और इस सरमनी में आखिर आमिर खान क्यों नजर नहीं आ रही हैं ऐसे में लोगों ने आमिर को ट्रोल करना लगातार शुरू कर दिया है